सो नमस्कार दोस्तों, technical boss में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों यदि आपके भी मोबाइल का इंटरनेट बहुत ही ज़्यादा स्लो चलता है, ओके, और आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं अपने मोबाइल के इंटरनेट को लेकर कि भाई जब भी आप अपने मोबाइल में इंटरनेट चलाते हो तो वो lag करता है, स्लो चलता है, अच्छी स्पीड नहीं आती है, तो दोस्तों आज आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना। आज मैं आपको इस वीडियो में केवल आपको आपके मोबाइल की तीन सेटिंग बताऊंगा, केवल तीन, ओके। तीनों की तीनों सेटिंग आपको ध्यान से समझनी है। दोस्तों यकीन मानना, ये तीन सेटिंग जैसे ही आप अपने मोबाइल में कर लेते हो, इसके बाद आपके मोबाइल का इंटरनेट फुल स्पीड से चलेगा और आपको इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल जाएगा हंड्रेड वन परसेंट। तो दोस्तों क्या है ये तीन सेटिंग, इसके लिए इस वीडियो को पूरा देखना हो। दोस्तों हाँ, अपने सभी दोस्तों को शेयर जरूर करना इस वीडियो को और वीडियो को लाइक करना, ताकि सभी के इंटरनेट की जो प्रॉब्लम है वो दूर हो पाए। आपके पास कोई सा भी सिम हो, सभी सिम के लिए जो है ये ट्रिक अवेलेबल रहेगी, ओके। तो आप इसको ध्यान से देखना। तो चलिए जानते हैं। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ओके, लाइक अभी के अभी कर दीजिए। अब दोस्तों आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में केवल तीन सेटिंग करनी है। पहले सेटिंग आपको ध्यान से देखनी है, दूसरी भी ध्यान से देखनी है और तीसरी भी ध्यान से देखनी है। तीनों की तीनों सेटिंग आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, आपको अपने मोबाइल में करनी। यदि आप अपने मोबाइल के इंटरनेट की स्पीड को बढ़ाना चाहते हो और जिंदगी में कभी भी ये नहीं चाहते हो कि आपके मोबाइल की जो इंटरनेट की स्पीड है वो स्लो हो, ओके, तो आपको अब तीनों सेटिंग ध्यान से समझनी है। तो चलिए अब दोस्तों पहले सेटिंग क्या है, सबसे पहले आपको मैं एक बात बता दूं, आपके मोबाइल में एक एप्लीकेशन रहती है जिसका नाम होता है क्रोम, क्रोम ब्राउजर। ये दोस्तों एप्लीकेशन इनबिल्ड आपके मोबाइल में कंपनी डालकर भेजती है और ये गूगल की एप्लीकेशन है। आप जो भी अपने मोबाइल में जितनी भी वेबसाइट ओपन करते हैं वो इस एप्लीकेशन के अंदर सेव होती रहती है as a cookies, as a cache के रूप में, ओके। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने क्रोम ब्राउजर के क्रोम ब्राउजर में जाना है और यहाँ पर ऊपर की साइड थ्री डॉट रहती है, थ्री डॉट पर क्लिक करना है, ओके। और यहाँ पर आपको एक सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा नीचे की साइड, यहाँ पर आप देखेंगे तो आप जाएंगे सेटिंग वाले ऑप्शन में और सेटिंग वाले ऑप्शन में आपको क्या करना है, यहाँ पर आप थोड़ा ध्यान से देखना है। आपको जाना है यहाँ पर साइट वाली सेटिंग में, यहाँ पर आप देखेंगे तो साइट की एक सेटिंग मिल जाएगी, आप सेटिंग वाले साइट सेटिंग में जाएंगे। अब यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, एक सेटिंग करनी है आपको जो कि बहुत ही जबरदस्त सेटिंग है आप लोगों के लिए, ओके। सब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज के नाम से, यहाँ पर आप देखेंगे नीचे की साइड, ओके, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा स्टोरेज के नाम से, यहाँ पर देखिए, ओके। तो स्टोरेज वाले सेटिंग में जाना है आपको और यहाँ पर नीचे की साइड एक सेटिंग मिलेगी क्लियर डाटा स्टोरेज। तो यहाँ पर आप देखेंगे जितनी भी वेबसाइट आप आपने आज तक ओपन की है वो सभी वेबसाइट यहाँ पर है। अब दोस्तों यहाँ पर क्या होता रहता है, जब भी आप अपने मोबाइल को ऑन करते हो तो ये सभी वेबसाइट ऑटोमेटिक सिंक होती रहती है और बैकग्राउंड में रनिंग करती रहती है, जिससे आपके जो इंटरनेट है उसका कंजप्शन होता रहता है। इस वजह से आपको इंटरनेट की स्पीड नहीं मिलती। तो पहले सेटिंग में आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर क्लियर साइट स्टोरेज की एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इसको क्लियर कर देंगे। अब दोस्तों आप देखेंगे सभी जो है क्लियर हो चुकी है। अब आपको इसके बाद एक और चीज यहाँ पर करनी है, ओके। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको बैकग्राउंड सिंक, ओके, एक सेटिंग और मिलेगी, इसको आपने बंद कर देना है यहाँ से, ओके। अब बस इतना सा ही काम करना है आपको और इसके बाद अब आपको दूसरी सेटिंग करनी है अपने मोबाइल के अंदर। ये दोस्तों आपको जरूर करना है, जैसे कि मैंने आपको बताया जो भी आप वेबसाइट ओपन करते हो अपने मोबाइल के अंदर वो ऑटोमेटिक सिंक होती रहती है, ओके, और वहां पर कुछ ना कुछ बैकग्राउंड में प्रोसेसिंग चलती रहती है आपके मोबाइल में। तो आपको ये चीज़ें रोकनी है जिससे कि आपका इंटरनेट कहीं और ना लगे, जो चीज़ आप यूज करेंगे अपने मोबाइल में वहीं पर ही लगेगा। अब दोस्तों सेकंड सेटिंग में आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल की सर्वर सेटिंग चेंज करनी है। सर्वर सेटिंग कैसे चेंज करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा, और सर्वर सेटिंग के बाद आपको एक सेटिंग और करनी है अपने मोबाइल के अंदर, वो भी आपको ध्यान से देखनी है। अब दोस्तों चलिए जानते हैं कि सर्वर सेटिंग कैसे चेंज करेंगे आप अपने मोबाइल की, जिससे कि आपको जो आपके मोबाइल का इंटरनेट है वो हाई स्पीड में मिले। अब आपको क्या करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है। दोबारा से सेटिंग में जाने के बाद सबसे ऊपर ही आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा कनेक्शन सेटिंग का। कनेक्शन सेटिंग वाले ऑप्शन में जाएंगे, यहाँ पर जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोबाइल नेटवर्क का, ओके। तो अब आपको क्या करना है, मोबाइल नेटवर्क वाले सेटिंग में जाना है। यहाँ पर जाने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम, या फिर कहे तो APN। तो आप APN वाले सेटिंग में चले जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक चीज का ध्यान रखना है, जैसे मेरे पास jio का अभी सिम है तो यहाँ पर jio 4G लिखा हुआ है, आपके पास airtel का हो सकता है, idea का हो सकता है, तो कुछ भी हो यहाँ पर लिखा होगा idea 4G, airtel 4G या फिर jio 4G। अब क्या करेंगे आप यहाँ पर एक बार क्लिक करेंगे, यहाँ पर ऊपर की साइड जो है लिखा हुआ है jio 4G, यानी कि जो आपकी APN setting है यहाँ पर आप चले जाएंगे। यहाँ पर आपको कुछ भी चेंज नहीं करना है दोस्तों, ओके। केवल आपको क्या करना है, अब यहाँ पर एक नया APN आया है यहाँ पर, जिसमें कि आपको केवल सर्वर चेंज करना है अपने मोबाइल का। तो यहाँ पर आप देखेंगे थोड़ा नीचे चलकर यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सर्वर का, ओके। यहाँ पर देखिए ध्यान से, सर्वर का एक ऑप्शन है, तो सर्वर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब ये बॉइल डिफॉल्ट है, इसमें कुछ नहीं रहता है। यहाँ पर आपको क्या करना है, डालना है W W okay W dot Google G double O G L E dot com. यहाँ पर आपको डाल देना है W W dot Google dot com. आपके पास कोई सा भी सिम हो सब में वर्किंग करेगा। और फिर उसके बाद यहाँ से ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आपको क्या करना है, ऊपर की साइड यहाँ पर थ्री डॉट मिलेगी, यहाँ पर आप जाएंगे और यहाँ से इसको सेव कर देंगे। सेव जरूर करना है दोस्तों आपको, ओके। और सेव करने के बाद अब आपको क्या करना है, ये सेटिंग आपकी डन हो चुकी है। अब दोस्तों तीसरी सेटिंग में आपको क्या करना है, उससे पहले अब आपको दूसरी सेटिंग करने के बाद यानी कि सर्वर चेंज करने के बाद अब आपको अपना मोबाइल एक बार स्विच ऑफ करके ऑन करना है। ये काम दोस्तों जरूर करना है, आपको अपना मोबाइल स्विच ऑफ करके ऑन करना है। अब दोस्तों स्विच ऑफ करके ऑन करने के बाद आपको तीसरी सेटिंग करनी है अपने मोबाइल के अंदर। आपको क्या करना है तीसरी सेटिंग में, आपको जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग में और यहाँ पर ऊपर की साइड आपको एक सर्च का ऑप्शन मिला रहता है मोबाइल में। यहाँ पर आप सर्च करेंगे डाटा सेवर, डाटा सेवर में जाएंगे आप, ओके।
और उसके बाद यहाँ पर आपका मोबाइल एक सेटिंग सर्च करेगा जिसका नाम होगा डाटा सेवर, इसमें चले जाएंगे और यहाँ पर आपको क्या करना है, डाटा सेवर वाले सेटिंग में जाके इसको ऑन कर देना है, ओके। और इसको ऑन करने के बाद अब क्या होगा, जितनी भी ऐसी एप्लीकेशन होगी जो बैकग्राउंड में डाटा को प्रोसेसिंग करती है वो भी बंद हो जाएगी। अब आपको फिर दोबारा से क्या करना है, एक बार और आपको अपना मोबाइल स्विच ऑफ करना है, फिर दोबारा से ऑन करना है, ओके। और दोस्तों इतना सा ही काम करना है। उसके बाद आप यकीन मानना दोस्तों, प्रैक्टिकली बात बता रहा हूं आपको, यकीन मानना आपके मोबाइल की इंटरनेट की स्पीड फुल स्पीड से चलेगी और जो आपकी लैगिंग प्रॉब्लम थी मोबाइल की वो भी दूर हो जाएगी। इंटरनेट स्लो चलता था, ओके, लैग करता था, सब कुछ दूर हो जाएगा। बस इतना सा ही काम करना है। वीडियो समझ में नहीं आई तो दोबारा से देख लेना, ओके। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो लाइक करके जाना दोस्तों। तो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।